नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, बंद किस्मत का ताला आखिर खुले तो खुले कैसे? जब भाग्य रूठने लगे तब एक छोटा सा अपनी राशि अनुसार अगर एक प्रयोग कर लें तो यकीन मानिए आपका भाग्य फिर से आपके साथ आ जाता है। खुद की कमजोरियों को जानकर अगर आप उनको दूर करते हैं तो यकीन मानिए सफलता आसानी से आप प्राप्त करने लगते हैं। लोग आपका साथ दे या ना दे, लेकिन पहले आपको खुद का साथ देना होगा। जब तक आप खुद अंदर से मजबूत नहीं होते हैं तब तक कहीं ना कहीं भाग्य भी थोड़ा इंतज़ार करता है कि पहले आप दो कदम चलो तो सही, फिर हम आते हैं आपके साथ। तो आज हम सिर्फ आपको प्रयोग बताएंगे और कुछ बातें आपसे नहीं करेंगे कि अगर जीवन में संघर्ष बढ़ जाए, जीवन में सफलताएं ना मिले, लगे जैसे सब कुछ रूठ गया है, तब क्या करें। वैसे तो एक बात याद रखिएगा, आप में वो जिद पाने की तो है पर बचाने की नहीं है। ये बात आपको माननी होगी। धन कमाने की जिद है पर बचाने की नहीं है। और आपकी एक और आदत है, जब तक बड़ा ठोकर ना लगे तब तक धन आ रहा है दोनों हाथों से लुटा रहे हैं, सबकी केयर करें। केयर करनी अच्छी बात है, लेकिन दान भी उतना ही करना चाहिए जितना जायज हो। अब चलिए इस टॉपिक पे हम बात नहीं करेंगे क्योंकि आप मीन वाले हैं तो आप समझ चुके होंगे हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। आइए अब बढ़ते हैं आगे। धन बहुत कमाते हैं अपने हाथों से, लेकिन बचाने की कोशिश कभी नहीं करते। और एक समय ऐसा आता है आपके जीवन में जब आप संतान के ऊपर या जीवन साथी के ऊपर आश्रित हो जाते हैं, ऐसा मीन वालों का भाग्य कहता है अगर हम राशि अनुसार बात करें तो। लेकिन एक बात याद रखिए, अगर आप सही समय पर डिसीजन ले लें तो आप किसी के ऊपर आश्रित नहीं रहेंगे। एक बात और है कि जीवन में संघर्ष होता तो है, भाग्य का साथ क्यों नहीं मिलता? क्योंकि पैसों को लेकर आपके साथ संघर्ष नहीं होता है, संघर्ष होता है रिश्तों को लेकर, और रिश्तों को बचाने के चक्कर में पैसे खत्म हो जाते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे हैं। अब आप क्या करें कि भाग्य का साथ मिलने लगे? बहुत सिंपल है। देखिए, जब आप अपना पैसा कौड़ी रखते हैं ना, पैसा पश्चिम दिशा में रखें अपने घर का, और धन रखने के स्थान पर एक लोहे की वस्तु जरूर रखें, लोहे का सिक्का ही रख दें, और धन के स्थान को व्यवस्थित रखिएगा, आपके पास धन बचेगा और धन आएगा भी। पहली चीज।
दूसरी चीज़, देखिए चांदी आपके लिए अच्छा होता है। चांदी का कड़ा अगर आप पुरुष हैं तो, अगर आप महिला हैं तो चांदी का छल्ला वगैरह भी आप पहन सकती हैं, पायल वगैरह पहनिए। इससे क्या होगा ना, आपका मन शांत रहेगा और बढ़िया रहेगा। और दूसरी बात क्या है, देखिए धन आता रहता है कि जब तक ज़िंदगी में कोई बड़ा झटका ना लगे तब तक आप समझते भी नहीं और बचत के बारे में सोचते भी नहीं। इसीलिए भगवान सूर्य को नियमित रूप से जल अर्पित करें ताकि धन आए भी और बचे भी, और निश्चित रूप से धन आएगा और बचेगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।